हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो बहुत ही सुंदर यहाँ पर मैं Pleated sleeves बना रही हूँ और इसका Cutting और Stitching आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इसके डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें स्लीव्स की Cutting करनी है। तो अस्तर के ऊपर हम स्लीव्स की Cutting करेंगे। आप चाहें तो इसे बिना अस्तर के भी बना सकते हैं। मैं इसे अस्तर के साथ बना रही हूँ। तो यहाँ पर आपको टोटल लंबाई लेनी है। टोटल लंबाई मैं रखूँगी साढ़े ग्यारह इंच। साढ़े दस पे ये तैयार हो जाएगी स्लीव्स हमारी। तो यहाँ पर देखिए हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से और यहाँ पर आर्म होल का मेज़रमेंट लेंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में ये आठ इंच है। मैंने साढ़े आठ पे निशान लगाया था। आठ इंच रखेंगे आर्म होल। आप अपने साइज़ के हिसाब से लीजिएगा। साढ़े तीन इंच पे मैंने इसे डाउन किया है और इस तरह से देखिए हमें एक तिरछी लाइन बनाकर यहाँ पर स्लीव्स का शेप दे देना है। आप इस डिज़ाइन को छोटी स्लीव्स और बड़ी स्लीव्स दोनों में ही बना सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पर देखिए नीचे बॉटम का आपका जो भी मेज़रमेंट होता है उसका हाफ लीजिएगा और डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है आपको मार्जिन के लिए। तो जो हम एल्बो लेंथ तक स्लीव्स बनाते हैं उसी का पैटर्न आपको सिंपल यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है, फ्रंट का गहराई भी देना है। तो यहाँ पर देखिए पौना एक इंच अंदर की तरफ लेते हुए फ्रंट का शेप आपको देना है अस्तर पे। और इस स्लीव्स को बनाने के लिए आपको फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा लगता है। ये जो हमने Cutting की है फैब्रिक की, इसी से आपको डबल फैब्रिक यहाँ पर लेना है स्लीव्स के डिज़ाइन के लिए, क्योंकि इसमें हम प्लेट्स बनाते हैं तो हमें यहाँ पर फैब्रिक ज़्यादा चाहिए होता है। फ्रंट का आर्म होल भी हमें कट कर लेना है। देखिए इस तरह से शेप दे देंगे स्लीव्स में और क्रॉस का निशान लगा लेंगे ताकि जोड़ते समय आपको ध्यान रहेगा कि ये पार्ट आपको फ्रंट में ही लगाना है। तो ये रहा मेरा फैब्रिक। फैब्रिक के ऊपर हम इसे रख करके कट करेंगे। तो इस तरह से आपको इसे फोल्ड कर लेना है तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको डबल फैब्रिक यहाँ पर लेना है। ये देखिए कपड़े को इस तरीके से रख लेंगे और इसी के ऊपर हमें पैटर्न को कट करना है। तो सबसे पहले फैब्रिक को यहाँ पर लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लेना है इस तरह से। दोनों स्लीव्स को मैं साथ में ही कट कर रही हूँ, तो फैब्रिक का आपको ज़रूर से ध्यान रखना है। अगर आपको इस तरीके का स्लीव्स बनाना है तो आप अलग से फैब्रिक ले सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ मैं अलग से बॉर्डर भी अटैच करूँगी, तो बॉर्डर का मैं ढाई इंच अलग से माइनस कर रही हूँ। पहले हमें इसकी लंबाई यहाँ पर नाप लेनी है, तो 2.5 इंच आ रही है इसकी लेंथ। तो यहाँ पर 2.5 इंच हमें लेंथ में कम कर लेना है। ये देखिए तो मैंने अस्तर को थोड़ा सा नीचे कर लिया है और अब मैं इसी की लेंथ के अकॉर्डिंग इसे कट कर रही हूँ। ये कपड़ा मैंने डबल में रखा है।
एक स्लीव्स का पैटर्न देखिए हम यहाँ पर बनाएंगे। इसे आपको इस तरह से फोल्ड करना है, फिर एक फोल्ड इस तरह से करना है और स्लीव्स को रखकर चेक करना है। तो थोड़ा सा फैब्रिक यहाँ पर कम आ रहा है, तो आप चाहें तो जोड़ लगा सकते हैं या फिर प्लेट्स आप कम ले सकते हैं थोड़ी, जिसमें कि ये कपड़ा एडजस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है लगभग छः इंच पे, पाँच से छः इंच आप यहाँ पर मार्किंग कर लें। सेम मार्किंग आपको दूसरे कॉर्नर पर भी कर लेनी है। तो इतना गैप हम छोड़कर करेंगे ताकि जो प्लेट्स है वो सामने सामने आएंगी और फैब्रिक भी आपको कम लगेगा। तो देखिए आपको प्लेट्स कैसे बनानी है, एक एक करके या दो दो तीन तीन प्लेट्स आप साथ में बना सकते हैं। देखिए इस तरह से, और सीधी सिलाई लगा सकते हैं या फिर एक एक करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो आप गैप रख रहे हैं प्लेट्स का, वो बिल्कुल एक जैसा होना चाहिए, कहीं पर ज़्यादा या कहीं पर कम नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो प्लेट्स को आप खोल करके, सिलाई खोल करके इसे वापस लगा सकते हैं, क्योंकि ये पहनने के बाद बिल्कुल एक जैसी ही दिखनी चाहिए। यहाँ पर देखिए मैंने एक तरफ से प्लेट्स इसकी बना ली है। अब मैं अस्तर को रखकर चेक कर रही हूँ कि ये बराबर आ रहा है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए मुझे अलग से इसमें जोड़ लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसी के ऊपर ये बराबर से आ जाएगा। अगर आपका फैब्रिक कम होता है तो दोनों साइड आप थोड़ा-थोड़ा कपड़ा जोड़ सकते हैं अलग से। अब हमें ऊपर की तरफ से प्लेट्स यहाँ पर बना लेनी है। तो इस तरह से आप ऊपर की तरफ से भी प्लेट्स को जमाते हुए सिलाई लगा लें। ये देखिए एक एक करके प्लेट्स बनाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो ऊपर और नीचे दोनों मैंने तरफ, दोनों तरफ मैंने प्लेट्स बना दी हैं। इसे बराबर से सेट करके आप चाहे तो प्रेस लगा सकते हैं या फिर बाद में भी कर सकते हैं। अब हमें अस्तर के साथ ये जोड़ना है इसे, तो उससे पहले हम नीचे की तरफ बॉर्डर अटैच करेंगे। तो आपके ब्लाउज़ पीस में जो भी बॉर्डर होता है या फिर आप अलग से बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो वो आप इस समय लगा सकते हैं, क्योंकि इसके बाद हम डायरेक्ट अस्तर जोड़ लेंगे। तो ये वाला तरीका बहुत ही आसान है और कम समय में भी ये स्लीव्स डिज़ाइन आपका बन के तैयार हो जाएगा। पहनने पे इसका लुक बहुत ही अच्छा आएगा। तो देखिए सिंपल बॉर्डर को भी मैंने इस तरह से जोड़ लिया है। यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिखता है इसे कट करके निकाल दीजिए। अब बॉर्डर को नीचे करके आपको एक सिलाई ऊपर से लगा देनी है। नीचे जो मार्जिन है उसे भी बॉर्डर की तरफ नीचे ही कर देना है आपको। तो देखिए इस तरह से मैंने बॉर्डर को भी यहाँ पर अटैच कर दिया है और इसके बाद हम इसे अस्तर के साथ जोड़ लेंगे। अस्तर को आपको इस तरह से रख लेना है। तो मैं यहाँ पर सेंटर मार्क कर रही हूँ। पहले सेंटर में एक मार्किंग कर लेंगे। इसके बाद आपका जो स्लीव्स का पैटर्न है इसका भी आप सेंटर मार्क कर लें और इस तरह से दोनों सेंटर मार्क को मिलाते हुए यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देनी है।
इस तरह से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। फिर एक सिलाई आपको अस्तर वाले पार्ट पर लगा लेनी है। यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद अब आपको इसे अंदर की तरफ कर लेना है और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। अगर बॉर्डर नहीं होता है तो नीचे आप कपड़े की पट्टी बनाकर भी लगा सकते हैं। बिना बॉर्डर को भी, बिना बॉर्डर के भी आप इस डिज़ाइन को तैयार कर सकते हैं। पैटर्न तैयार करने के बाद आपको साइड से सिलाई लगाकर एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है। ये देखिए, हाथ से कपड़े को अच्छे से फिनिशिंग करते जाना है। उसके बाद सिलाई लगानी है। प्लेट्स जो है वो ख़राब नहीं होनी चाहिए, प्लेट्स बराबर से सेट रहनी चाहिए सिलाई लगाते समय। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक आ रहा है इसे आपको अस्तर के बराबर कट कर लेना है। तो अगर आप इस डिज़ाइन में अस्तर नहीं लगा रहे हैं तो आप पहले इसका पेपर Cutting कर सकते हैं। स्लीव्स को तैयार करने के बाद पेपर के साथ अटैच करके आप इसे तैयार कर सकते हैं बिना अस्तर के साथ भी। तो देखिएगा यहाँ पर मैंने इसे रेडी कर लिया है। तो देखिए अब मैं इसके ऊपर लेस अटैच कर रही हूँ। तो आप अपने ब्लाउज़ के कलर कॉम्बिनेशन में कोई सा भी लेस आप यहाँ पर लगा सकते हैं ऊपर और नीचे की तरफ, जिससे कि इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा और जो डिज़ाइन रहेगा वो अलग से हाईलाइट होगा पहनने के बाद। और अगर आप लेस नहीं लगाना चाहते हैं, सिंपल रखना चाहते हैं तो आप सिंपल भी रख सकते हैं। ऊपर और नीचे की तरफ मैंने लेस अटैच कर दी है और इसके बाद देखिए हमें अटैच करना है इसे ब्लाउज़ के साथ। तो ब्लाउज़ पर अटैच करने से पहले हमें इसे चेक कर लेना है इस तरह से। दोनों पार्ट को मिला करके एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे, सेंटर में अच्छे से मार्क कर लेंगे इस तरह से। और ब्लाउज़ को हमें इस तरह यहाँ पर रखना है, शोल्डर के यहाँ से बिल्कुल बराबर से रखेंगे और जो गहराई वाला पार्ट है वो हमें फ्रंट के साइड रखना है। सेंटर से स्लीव्स को अटैच करना है, कोई भी पार्ट को खींचेंगे नहीं, बराबर से रखते हुए देखिए इस तरह से हमें इसे अटैच कर लेना है। इसके बाद आपको फिटिंग की सीधी सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर देखिए स्लीव्स पे डबल सिलाई लगाने के बाद मैंने साइड में फिटिंग भी लगा दी है और इसी के साथ ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। ब्लाउज़ का Cutting और Stitching मैंने पहले कुछ समय पहले ही आप लोगों के साथ शेयर किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर अपलोड है, देख के आप आसानी से बना सकते हैं और ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो आज आप लोगों को ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।